Hello friend, welcome to channel knowledge of pharmacy. Khadirarishta का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ये खदिरारिष्ट सिरप जो है, ब्रांड नेम की बात करें तो डाबर काफ़ी फेमस ब्रांड है, बैद्यनाथ, दूत पापेश्वर और दिव्य फार्मेसी, सभी कंपनियां इसको बनाती हैं, आप कोई भी ले सकते हैं। वहीं हम इसमें एक एक करके इंग्रेडिएंट की बात करते हैं तो इसका मेन इंग्रेडिएंट खदिरा है। खदिरा जो कि ब्लीडिंग को कंट्रोल करता है, चाहे वो ब्लीडिंग गम से यानी मसूड़ों से हो रही हो या पाइल्स से, पाइल्स की ब्लीडिंग हो, बवासीर की ब्लीडिंग हो, पेट की समस्याओं को सही करने का काम करता है। स्किन के लिए भी अच्छा होता है। देवदारू, देवदारू जो कि कोल्ड कफ या ब्रीथनेस, कोल्ड कफ की समस्या को सॉल्व करता है, ब्रीथनेस अगर ब्रीथनेस को सही करता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस को भी सही करने का काम करता है, मोटापा को भी घटाने का काम करता है। बर्बेरिस एरिस्टेटा जो कि बहुत पुराने समय से, पुराने समय से आयुर्वेदिक मेडिसिन के रूप में यूज की जाती है, यानी प्रयोग में लाई जाती है। ये एक एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी रखती है, यानी बैक्टीरिया का अगर कहीं भी इन्फेक्शन है तो उसको ठीक करने का काम करती है। एंटी पेरियोडिक यानी मलेरिया का अगर फीवर है तो उसको भी सही करने का काम करती है। एंटी डायरियल, अगर दस्त हो रही है, बैक्टीरियल या मो की दस्त हो रही है तो उसको सही करने का काम करती है। एंटी कैंसर यानी कैंसर के इलाज में भी इसका प्रयोग किया जाता है। ये अप्थल्मिक इन्फेक्शन, आँखों के इन्फेक्शन में भी ये बहुत ही अच्छी मानी जाती है बर्बेरिस। अम्बलिकी, अम्बलिकी जो कि लीवर के लिए अच्छी है, हार्ट के लिए यानी हार्ट को सही करने का काम करती है, ब्रेन के ब्रेन के लिए अच्छी है और लंग्स के लिए यानी हमारे फेफड़ों के इन्फेक्शन में कोई दिक्कत है तो उसको भी सही करने का काम करती है। हरतिकी, हरतिकी जो कि स्कल्प का इन्फेक्शन, अगर बाल के नीचे की चमड़ी में कोई इन्फेक्शन है तो उसको सही करेगी, या स्किन में कहीं इन्फेक्शन है उसको सही करेगी। डैंड्रफ यानी अगर रूसी है बालों में तो उसको भी सही करेगी। इचिंग यानी खजुली चल रही है तो उसको भी सही करने का काम करती है। अगर हेयर फॉल की समस्या है तो यानी बाल की, किस, किसी के अगर झड़ रहे हैं तो उसको भी सही करने का काम करती है हर्तकी। बबितिका, ये बबी बाबितिका जो है अल्सर को सही करेगी। स्ट्रेस यानी अगर दिमागी तनाव है तो उसको सही करने का काम करती है। मेटाबॉलिज्म लीवर, लीवर में अगर कोई समस्या है, लीवर के मेटाबॉलिज्म में अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको सही करेगी। और जो है धातकी जो कि उंड को हीलिंग यानी हीलिंग प्रॉपर्टी रखती है, अगर कहीं घाव है तो वो भर जाता है, खासकर तभी तो इसको एक्ने में बढ़िया रिजल्ट मिलता है। तो उंड हीलिंग का काम करती है। अगर कहीं स्वेलिंग है तो उसको घटाएगी। अगर स्किन पे कोई भी प्रकार का इन्फेक्शन है तो उसको सही करने का काम करती है।
kankola जो कि डाइजेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करती है, बहुत ही अच्छी औषधि है। एंटी माइक्रोबियल होती है, यानी माइक्रोब माइक्रोब को किल करती है। कोई भी अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो उसको सही करने का काम करती है। इन्फ्लामेशन यानी सूजन को भी घटाने का काम करती है। नागकेसरा जो कि कोल्ड कफ के लिए अच्छी है, अगर एक्सेसिव कफ है आपको या बलगम म्यूकस है तो उसको बाहर निकालने का काम करती है। जातिफला, जातिफला जो कि एब्डोमिनल पेन यानी पेट में अगर दर्द है तो उसको सही करेगी। बैड ब्रीथिंग यानी गंदी ब्रीथ, अगर सांसें आपकी लग रही हैं कि मुझे थोड़ा गंदी सांसें आ रही हैं माउथ से, तो उसको सही करने का काम करती है। हार्ट के लिए अच्छी है। और लौंगा, लौंगा जो कि बहुत ही अच्छी यानी मसाले में यूज होती है और एंटी कैंसर एक्टिविटी रखती है और स्किन के लिए बहुत ही अच्छी है, लंग्स के लिए अच्छी है और डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छी मानी जाती है। सूखा मलिया जो कि वीकनेस को सही करेगी, कमजोरी को हटाएगी। आरटीआई यानी रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है तो उसको सही करने का काम करती है। यूटीआई यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है तो उसको सही करने का काम करती है। डाईयूरेटिक यानी यूरिन के फॉर्मेशन को बढ़ाती है, अच्छा करती है तो, और डाइसूरिया में वो बढ़िया रिजल्ट देती है। त्वाक, त्वाक जो कि फ्लू के लिए अच्छा है एंड डाइजेशन के लिए अच्छा है। ओडीमा अगर कहीं पे जलभराव टाइप में सूजन है तो सही करेगी, कफ के लिए अच्छा है। और जो है त्वक पत्र, त्वक पत्र जो कि है कफ के लिए अच्छा होता है, पॉइल्स के लिए, पाइल्स के लिए, और लॉस ऑफ डाइजेस्टिव, अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम लॉस में जा रहा है तो उसको सही करने का काम करती है, यानी ये अग्नि को अच्छा करती है। पीपली जो कि कोल्ड कफ के लिए अच्छी मानी जाती है। मधु जो कि थ्रोट इन्फेक्शन के लिए अच्छी है और इचिंग यानी खजुली को भी कम करती है, अगर स्किन में खजुली है तो सही करने का काम करती है, अगर स्किन में अगर इचिंग हो रही है। शर्करा जो कि स्किन के लिए बहुत ही अच्छी है, स्वेटनर एजेंट है। तो इस तरीके से इसमें इंग्रेडिएंट है। आप देखते हैं कहाँ पे इसको प्रयोग में लिया जाता है। तो useful in skin ailment, skin ailment के रूप में ये प्रयोग में लिया जाता है। आप देख रहे हैं चर्म रोगों के लिए लाभदायक है। एलर्जिक प्रॉब्लम हो, अगर कोई आपके स्किन में एलर्जी चल रही हो तो उसमें बढ़िया काम करती है। इचिंग अगर खुजली हो तो, अगर आपके चमड़े पे यानी स्किन पे रेशेस पड़ गए हों तो बढ़िया काम करेगी। चेहरे पे एक्ने अगर हो गए हों, कहीं एक्ने हैं तो बढ़िया काम करती है। या एटोपिक डर्मेटाइटिस, अगर डर्माटाइटिस कोई दिक्कत है तो उसको सही करने का काम करती है। सोराइसिस यानी सोराइसिस के लिए बहुत ही अच्छी औषधि है क्योंकि वो एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है तो उसको ये सही करने का काम करती है। अर्टिकेरिया में भी इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। ब्लड प्योरिफिकेशन यानी खून को साफ करने का काम करती है।
डिटॉक्सिफिकेशन यानी हमारे शरीर में या हमारे च-, हमारे चमड़ी में जो भी, अ, टॉक्सिक पदार्थ हैं उसको बाहर निकालने का काम करती है। डाइजेशन इन्हांसमेंट, हमारी भूख या हमारे डाइजेशन सिस्टम को ये सही करने का काम करती है। अगर डाइजेस्टिव सिस्टम सही रहेगा तो मुझे तो किसी को स्किन का डिसऑर्डर नहीं होगा या डिजीज नहीं होगी। तो इस तरीके से यह काम करती है। वहीं साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये क्योंकि आयुर्वेदिक मेडिसिन है। वहीं डोजेज की बात कर लेते हैं तो 15 से 30 एम एल एडल्ट का डोज है और 15 से 30 एम एल दवा और 15 से 30 एम एल बराबर वाटर यानी जल के साथ इसको दिन में 2 बार लेना है। या आप डायरेक्टेड योर फिजिशियन, जैसा आपकी डॉक्टर कहते हैं आप वैसा यूज करें, और बच्चों को डॉक्टर से पूछकर ही दें, क्योंकि जो है डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। ओके थैंक्स. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।